जैए भोले ना दोस्तों कैसे हैं आप लोग गुरु महादिर विलसेट में एक बार फिर से आपका स्वागत है और यह है आपकी सोसाइटी जिसका फेस बन बन कर बिलकुल तयार है आपके सामने है और अच्छी बात यह है दोस्तों कि इसमें सारे ही हमारे टू बेसके और ट्री बेसके के फ्लैट्स फरंट फेसिंग रहे होना तो यह एक परफेक्ट लोकेशन आपके लिए हो सकती है अभी आपने देखा कि कैसे बूम बैरियर यहां पर लगे हुए है सेक्यूरिटी किस तरह से टाइट है और किस तरह से आपके हर आने जाने वाले की प्रॉपर एंट्री यहां पर खीजाती है यह आपकी पार्क यहां से आप एंट्री कर पाएंगे और सामने भी एक गेट है तो वहां पर भी आप इसकी एंट्री और एक्जिट वहां से भी कर सकते हैं यहां कि टू वे आपका आना जाना रहेगा आपकी सुसाइटी के अंदर और आप देख सकते हैं प्रोपर शिवरिज गनेक्शन आपको आपकी सुसाइटी में मिलने वाली हैं पार्किंग आप देख सकते हैं कंप्लीट पार्किंग में हमने फोर फिट की हाइट तक 20 लगाई हैं सारे जो कॉलम्स हैं यह काफी हैवी कॉलम्स दिये गए हैं दोस्तों जिसे कि आपकी विल्डिंग हमेशा ही स्टॉंगली खड़ी रहे और इसके लाओ दोस्तों आपको पार्ट पूजा की भी जरूरत रहती है बगवान का मंदिर तो होना ही चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं श्री राधा कृष्ण मंदिर आपके लिए बिल्कुल तयार है यह स्पेशली बनाय गया है सोसाइटी के तो काफी बड़ा और शांदार बंदिर दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पर भी आपके लिए बना कर गिया है तो इतनी पहरी लोकेशन है जिसमें सारी स्विधाय भी आपको दी गई है आपकी पार्ट पूजा का भी यहाँ पर विशेश ध्यान रखा गया है उबीद करता ह तो यह जितनी अच्छी लोकेशन आपको लग रही है दोस्तों उससे भी ज्यादा अच्छा आपको इसका 2BSK और 3BSK का फ्रेट लगने वाला है इस बिल्डिंग में पहले हम लोग वीडियो शूट करेंगे 2BSK फ्रेट की और 2BSK फ्रेट के बाद नेक्स्ट वीडियो शू है दोस्तों आपके 2BSK फ्रेट में जो की 60 स्क्वेर यार्ड ऑन पेपर है और 65 स्क्वेर यार्ड का इसका स्लैब एरिया रहने वाला है एंट्री करने के बाद यह शांदार लिविंग स्पेस आपको मिलेगा आप देख सकते हैं सिटिंग एरिया भी बिल्कु पफेक्क्ली दोनों ही तरफ आपको स्टोरिज मिलती है और यहां पर भी ओपन शेल्फ आपको मिलेगी और अपर सेक्षिन पर भी लाइट लगाए गई है जिससे किसी गेट अप और भी शांदार आपको मिले और अब बात करते हैं आपके सिटिंग एरिया की बैक वॉल की तो यह कंप् अपने एकोर्णिंग रख सकते हैं सिलिंग की अगर बात करें तो कंप्लीट सिलिंग का डिजाइन भी यहां पर काफी डिफरेंट और यूनिक अधिया गया है साइज की अगर बात करूं तो इसका जो साइज है यह लगवग 13 फिट बाए और 10 फिट का आपको यह साइज मि आपर इस्तुमाल की हैं यह टाइल्स भी आपको ज़रू पसनाएगी एक और बात है दोस्तों इस बिल्डिंग के अंदर हमने जो रूफ दी है वो कोमन रूफ दी है यनकि आप छट पर भी जा सकते हैं और छट को हमने इस तरीके से डिजाइन किया है कि वहां पर बच्चे खेल सकते हैं आप जाखर बैठ सकते हैं आपको सिटिंग एरिया मिलता है आपको वाटर के जो फॉंटेंस है वो मिलते हैं दोस्तों काफी अच्छे तरीके से हमने इसे डिजाइन किया है आप एक लंबी वाक भी कर सकते हैं क्योंकि पूरी सोसाइटी की चत बिल्कुल कनेक इस तरफ आपकी सिंक रहने वाली है फिटिंग्स आपको सारी की सारी क्वालिटी की मिलती है मिडल सेक्शन में आपको टाइल वर्क मिलेगा इस तरफ आपकी चिमनी है इसमें स्टोरिज काफी आपको मिलती है नीचे की तरफ भी और ऊपर की तरफ भी नीचे की तरफ आप और आपको बास्केट्स है, वो बिल जाती है जिसके अंदर steel premium quality का youse किया गया है काफे सारी basketballBasket है दोस्तों, अलग-ального sizes की तो जो और अलग तरहां के बरतन है और बागी सामान थे वो आप यहां पर रख पाएं यहाँ पर आपका corner आपको मिलता है यहनकी बड़ा समान आप रखना चाहें तो इस corner में आप easily रख पाएंगे इसके बात बात करते हैं दोस्तों आपकी upper section की तो upper section में आपको glass work दिया गया है काफी अची है आपको यह kitchen जरूर पसंदाएगी इस front में एक खास बात और भी है कि इसका wide front है और wide front होने की वज़ये से दोनों ही bedroom आपके front की तरफ आगे दोनों ही bedroom में आपको proper ventilation मिलता है window मिलती है एक bedroom से आपकी balcony में जाने का रास्ता आपको मिलता है जबकि दूसरे bedroom के अंदर आपको window मिलती है bedroom आप देख सकते हैं दोस्तों काफी अच्सा bedroom आपको मिलता है size के अगर बात करें तो लग बग 12 feet by और 10 feet का इसका size है 6 by 6 का bed लगाने के बाद भी आपको तीनों तरफ काफी space मिल जाता है दोनों तरफ आपको जो wardrobe हैं वो मिलती है इस तरफ की जो wardrobe है यह आप देख सकते हैं काफी बड़ी आपको मिलती है नीचे open shelf आपको मिलता है यहाँ पर एक drawer भी आपको दी गई है और नीचे आपको shutters लगाकर जो storage है वो दी गई है उस तरफ दोस्तों आप देखेंगे आपको glass मिलता है यह आपको ready होने के लिए भी space मिलता है इस तरफ आपको glass की fitting के साथ अलमीरा मिलती है नीचे आपको open shelf मिलती है और वहाँ पर भी आपको नीचे दो बड़ी-बड़ी drawers दी गई है और एक छोटी drawer उपर दी गई है और कमरे की complete operating भी आप देख सकते है उस तरफ आपको मिल जाती है जिसमें आपको fan की operating है और आपके AC की operating भी आपको बहीं पर मिल जाती है बैट के ठीक सामने आपको TV पैनल मिलता है आप देख सकते हैं काफी शांदा TV पैनल आपके लिए बनाए गया है नीचे आपको दो drawers मिलती है open shelf मिलती है और complete fitness भी यहाँ पर दे गई है इस bedroom के साथ आपका washroom भी attached है दोस्तों तो यहाँ पर आपका washroom आपको मिलता है और washroom के ठीक साथ में यहाँ पर काफी बड़ी window भी आपको मिलती है और आप देख सकते हैं आपकी balcony में धूप भी proper आ रही है यानि कि इस window से आपको पूरी धूप मिलेगी आपके bedroom में और proper air ventilation रहेगा दोस्तों air जब cross करती है एक कमरे से दूसरे कमरे में तो ventilation बना रहता है मुझे पूरी उमिद है कि फ्लेट हर तरीके से आपको ज़रू पसंद आएगा अब बात करते हैं आपके second bedroom की ये second bedroom भी दोस्तों काफी अच्छे तरीके से design किया गया है यहां पर भी आप देखेंगे कि 6 x 6 का बेट लगाने के बाद काफी space आपको दिखाए देगा और यहां पर भी काफी बड़ी जो wardrobe है वो आपको मिलती है wardrobe की जो look and feel है यह भी आप देख सकते हैं काफी अच्छे तरीके से design की गई है यहां पर भी आपको नीचे operating सारी आपके बिलकुल हाथ के पास मिलती है open shelf मिलती है और तीन drawer यहां पर भी आपको दी गई है अंदर बहार हम हमेशा ही माइका लगाते हैं जिसे की सफाई रखने पे काफी help मिले और बेट के ठीक सामने अगें आपको टीवी लगाने के लिए एक platform ready करके दिया गया है और यहां पर भी आपकी जो complete fittings हैं वो आपको मिल जाती है बेट की पिछे की wall भी आप देखेंगे तो आपको P.O.P की designs मिलते हैं तो काफी अच्छी get up and look and feel आपको मिलती है दोस्तों आपके spread की और ceiling की अगर बात करें तो again ceiling का design भी काफी शांदार आपको मिल जाता है और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको यहां पर window मिलती है जो की front की तरफ है window इसे लगाने का provision भी यहां पर दिया गया है और उसके बाद दोस्तों अब हम चलेंगे आपकी balcony में और अब आँ हैं दोस्तों आपकी balcony में और balcony आप देख सकते हैं काफी लंबाई भी sufficient है और इसकी चोड़ाई की अगर बात करें यहां पर पान निकलने के लिए एक outlet दिया गया है स्टीर की railing आपको मिलती है टफन ग्लास आपको मिलता है और front का flat है दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है front के 2BSK के flat बहुत कम है maximum buildings के अंदर आपको front में 3BSK और back में 2BSK के flats मिलते हैं लेकिन इस building में आपको सारे ही flat front में मिलते हैं तो यह दोस्तों आपका 2BSK का flat है जिसकी balcony आपने देखी front row आपने देखी आपने living space देखा आपने दोरों bedroom देखें अब मैं आपका जो common washroom है वो आपको दिखा देता हूँ यह है दोस्तों आपका common washroom और अब दोस्तों देखेंगे आपकी चट क्योंकि इस building के अगर आपने चट नहीं देखी तो इसका मतलब आपने काफी कुछ miss कर दिया तो चलो चलते हैं चट पर और अब आगे हैं दोस्तों आपकी चट पर और इस building में यह भी खास बात है कि आपके lift आपकी चट तक आती है complete चट आप देखेंगे दोस्तों बहुत ध्यान से देखेंगा क्योंकि चट आपके काफी काम आने वाली है complete चट पर आपको tile work मिलता है designer tile look दी गई है जिसे कि आपको बैठना जबाब बैठेंगे तो आपको look and feel काफी अची आएगी आपको यहाँ पर tile work मिलने वाला है आपकी दिवारों पर यह भी wooden shade में दी गई है जिसे और बिच सी get up आएगी यहाँ पर आपको light work भी मिलता है कि शाम के वाक्त राक्ति वाक्त जब आप यहाँ बैठेंगे या फिर अगर आपको कोई function करना होगा तो इन lights की जो get up है वो भी काफी शांदार आपको मिलती है यहाँ पर बच्चों के लिए आप देख सकते है activities के लिए जगे रखी गई है चीज़े रखी गई है तो easily आप इनको use कर सकते है यह area आपकी health के लिए दिया गया है यहाँ पर आपको gym बिलता है यह multi gym है तो इसमें multiple चीज़े होती है जिससे अपना आप जिमिंग कर सकते हैं और इस जगें को भी दोस्तों cover किया गया है completely light work यहाँ पर दिया गया है तो इसे भी काफ एच्छी get up देने की कोशिश की है और यहाँ पर आप देखेंगे जो tile work है वो भी आपको रूफ fight तक मिलती है यह complete चत इसी तरीके से design की गई है यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको जूले मिलते हैं दोस्तों आप easily यहाँ जूल सकते हैं यहाँ पर भी आपकी जिमिंग के लिए जो equipment है वो रखे गए हैं properly जो glasses हैं वो लगाए गए हैं उसके बाद बात करेंगे आपके बचों के लिए तो यहाँ पर completely section दिया गया है बचों के लिए जहाँ पर बच्चे enjoy कर सकते हैं बहुत सारे जूले दोस्तों यहाँ पर लगाए गए हैं यहाँ पर आपके जो open gym जिस तरह की होता है उस तरीके से भी activity के लिए यहाँ पर जगह दी गई है यह sitting area जगह जगह बनाया गया है जिसे कि आप यहाँ पर बैठ सके सारे tanks को चट पर रखा गया है आप देख सकते हैं complete tanks चट के ऊपर हैं और उ section की तो यह section बनाया गया है specially आपके बैठने के लिए अगेन आपको एक covered area मिल जाता है और यह covered area basically बनाया गया है जब आप यहाँ को function करें को party करें तो उसमें आपको cold rings पगएरा कुछ रखनी हो तो वह आप यहाँ पर easily रख पाएंगे back जो wall है इसे भी designer look दी गई है light properly यहाँ पर दी गई है और इसके अलावा complete wall पर यहाँ पर भी covered area है बारिश के वक्त भी area काफी काम आएगा इनके से अगर आप अपनी chairs लगा करें है बैठना चाहें तो भी आप easily यहाँ पर बैठ पाएंगे और यह भी complete area आपको मिलता है इस तरफ आपको sitting area मिल जाता है यह अगेन आपके बच्चों को खेलने के लिए काफी अची जग society है तो यहाँ पर भी आप walk कर सकते हैं और अपनी च्छत पर भी आप walk कर सकते हैं क्योंकि काफी बड़ी च्छत आपको यहाँ पर मिलती है उमीद करता हूं दोस्तों आपकी society का टूबेस के फ्लेट बहुत पसंद आया होगा इस society में कुछ ही फ्लेट 3 बेस के के हैं maximum flat आपको नहीं बूलनी चाहिए टूबेस के maximum flat back side के मिलते हैं लेकिन इस society में सारे के सारे टूबेस के flat आपको front की तरफ मिलते हैं पारकिंग का कोई शू नहीं है दोस्तों बहुत बड़ी parking आपको मिलती है यह टूबेस के का flat आप with bike parking या फिर with car parking दोनों ही option आपके लिए available ह हैं आप ले सकते हैं अगर आप भी चाहते हैं दिल्ली में द्वार का मोड की location में एक शांदार घर लेना तो यह spread आपके लिए बहतर option हो सकता है इसकी बागी details के लिए गुरू महाद्य वियलसेट से contact ज़रू करें जैब भुले राव